नमस्कार में उश्यू पांटे और आप देख रेकंड भारतास्त कहते हैं कि होनहार विरुवान के होच चिकने पार कुछ ऐसी कहावत को चर्टार्थ किया है प्याग राज के एक ऐसे सक्सियत ने जिन्होंने बड़ी ही कटनाई से एक मुकाम हसिल किया और प्याग राज में अपनी एक अलग पहचान बनाई जी हाँ बात करने वाले हैं कैरियर पॉइंट डिफेंस अकैडमी के डिरेक्टर जितेंद्र शर्मा जी के बारे में जिन्होंने बड़ी इकटनाईों को सामना करते हुए आखिरकार एक ऐसे इंस्ट्यूट के स्थापना किया एक ऐसे सनस्थान के स्थापना किया जो आज लाखों बच्चों को कैरियर की दिशा दे रहा है जो आज लाखो बच्चों के जीवन में एक मुकाम हासिल करने का जज़़भा दे रहा है और उन्हें उस मुकाम तक पहुचा भी रहा है आई चलते हैं अंदर और देखते हैं और जाने कोसिस करते हैं कि किस तरह से यह संस्थान बच्चों के भविस को समारने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है और किस तरह से बच्चों को उनकी मंजिल तक पहुचाने की पूरी कोशिस में लगा हुआ है कि आफिर यह संस्थान किस तरह से इस मुकाम पहुचा और किस तरह से इसमें यह मुकाम हासिल किया आज जिस तरह से यह संस्थान लाखों बच्चों के सपने उक्षाकार कर रहा है वो अपने आप में एक बहुत ही सराहनी कदम है के साथ में और आयन से जानने को उस्थ करते हैं इनके जीवन की लिशाय में और किस तरह से इस मुकाम तक पहुंचे कि एक बड़ी बात है जिस तरह से आई लाखों बच्चों की जिन्दी सुहार रहे हैं और उन्हें एक नई दिशा दे रहे हैं उनकी मंजिल तक पहुंचा से लिशा का रहे हैं जी जानने के सुना लाखने की मुझे का से मुझा चाहिए और यह यह जिन्दकी इतने आसान नहीं और मुझे तो लगता है ि कहीने कही मई नहीं चाहिए की जैञ नी चाहिए है कि आपकी जीवन की अगर करें तो प्रारंभी जीवन तो बहुत अच्छा नहीं था इस जिवन का एक यह था कि बच्पन में मैं पढाई किया प्ड़ते थे तो पढ़तेnow mane यहें देखा करते थे खियर अगले के पास गड़ी है करने के पास सफ और यह नहीं होगी और यही नहीं आप्स यहां परसम पूछा में उसका जवाब दिलताऊय। प्रॉपर दादा जी मेरे freedom fighter थे शुत्रता सेनानी थे और उनको देखके मैं बड़ा हुआ और जैसे ही बड़ा होता रा थोड़ा से बड़ा हुआ तो दादा जी का देहान दो गया कि दादी के ऊपर मुझे आज भी आते हैं कि दादी के ऊपर पूरी जिम्मेदारिया आ गए पापा लोग मेरे तीन भाई थे दो चाचा और पापा सबसे बड़े थे उस जो दादी को पेंशन में पेंशन में तीनों भाईयों को कही न कहीं देना होता था पापा जी कुछ न अगर पंचर हो जाती तो इसका परसा नहीं करता तो यह होता था कि यार कैसे होगा ममी रोती रहती काम करती रहती लेकिन दुख देखा नहीं जाता था लगता था कि जीवन क्या ऐसे ही कटेगा फिर आगे जब एक मौब आता पापा की दवित खराब होती और उनको बहुत त इसका परीबिक का आइं उसको हमने ही निपाया लोमाई जिम्मेदारी थी गड़े कुरे परिवार में सबसे हम रहे हमारे प्रीवार सबसे इसकी विश्मेदारी और साथ को यह हुआ कि लेकर है तो बढ़ी गुष्ई होती है कि सर आव इस चीजिसको लेकर आए बाकी उसको सुनकर बड़ा ही एक ऐसा खाव आ रहा है कि वास्तों में जितने भी लोग किसी मुकाम तक पहुँचे हैं, वो कहीं न कहीं संघर्षों से होते पहुँचे हैं, तो आपके संघर्षों को भी मेरा सलाम है, और जो मुकाम आज आपने हासिल किया है, और लाखो बच्चो कि जो सपनों को आप शाकार कर रहे हैं, वो अपने आपने बड़ी बात है, सर किस तरह से आप फिर आगे बढ़े, जो ये संघर्ष आपके सामने आए, जो मुश्किले आपके सामने आई, उनको कैसे आपने पार किया और ये जज़बा कहां से आया आपने, लोग कहते हैं क कि सर एक सास सबके हिस्से से हर पल घड़ जाती है, कोई जी लेता है जिन्दगी किसी की कड़ जाती है, तो हमने भी वैसे किया, जिन्दगी जीने की चाह तो बच्पन से रही, और जब स्कूल में थे तो स्कूल में हमने करारी में मेरा प्रॉपर घर सर कौसांबी पढ़ कौसांबी के मंजंपूर ब्लॉग से सठा हुए एक गाह उसा है, पिता जी का नाम राजेश कुमार सर्मा और माता जी का नाम मिना देवी, और मेरे दादा जी का नाम सुद्धिता सेनारी अस्वरगी देशराज सर्मा, जो कि इस देश के लिए उन्होंने बहुत कुछ किय तो वहां से मैं पला पला और बारवी मैंने रियाज इंटर्मिंटिट कॉलेज से तयारी करने के बाद करारी से पढ़ने के बाद पर 12th क्लियर किया और 2010 में इलहाबास सहरा गया, NDA की तयारी के लिए, अब NDA क्या होता है वो उस समय नहीं पता था, NDA के वाली ये पताता क NDA का मतलब होता है, National Difference Academy, इतना पता था, अब ये भी नहीं पता था, उसको क्लियर कैसे करना है, पढ़ना क्या है, या उसके बाद कुछ, SSB भी किसी नाम की चीज होती की चिडिया का नाम होता है, SSB भी पढ़ना पढ़ेगा, और SSB होता भी कुछ है तो उसको बोलना कैसे अब जब इलाबाद आये तो पिता जी ने तोड़ा मोडा पैसा कटा किया, माता जी ने कटा किया था, उससे खर्चा स्टार्ट हो गया चलना, उस समय दोजादस में मैं लाबाद आया, तो ज़ेज सारे दोस्त बने, वोचिं संस्थाने तो उसमें थी लेकिन बहुत अच् चारण रुपे दी और मुझे चारण रुपे देना था लेकिन मैं ने किमन 2000 दे दे पाया, तो मैं पढ़ाई कि और दे पाई रूरी मैं मुझे कोचिं से बाहर कर दिया झाल, य हसे ऐसे अब हायों में पूण नहीं पाया, फिर मेरे सामने बड़ी चlatती थी नडीय का. को मेंने क्लियर किया पफली परिच्छा को ही पहली क्लियर किया और क्वालिफाई करने के पार मेरी इक पहली सस्बी आई न॥ रियू आई पर सब्सक्राइब ल Ó쳤 लिधा देटर ग trip कॉस्ट से और वोगी होगी चलिए सरिए इन प्रभ यहां से टेंट पकड़ा और और पकटा किया पैस करने कि बाद बीकाना है जब वहां गया तो पहले दिन बाहर कर दिया गया है, बोड़ा दुखवा कि घर वालों ने किसी तरफ इसा इकटा करके बढ़ाया था, और उनको उनका एक सपना था कि पेटा इंटर्व्यू में जा रहा है, तो हो सकता कि हो जाए, उनको यह लग रहा था कि साहिद आईयस य होता होगा कि आदे गंडे में, गंडे में हो जाएगा, लेकिन संजोग ऐसा नहीं था, पहले दिन बाहर कर दिया गया, तोड़ा समय मैंने वहां गुजारा, गोपाल में तोड़ा सा गोमा टेला, मन बड़ा उदास था, उसके बाद फिर वहां से रिटर्न आ गया अगया इलहाबाद आने के बाद फिर पढ़ाई जब सुरू होई, तो पिता जी मुझे बात में पता चला कि पिता जी जो पैसा दे रहे हैं, उनके पास सच में पैसे नहीं तो मैंने सिच्वेशन आपको पता ही, और बात में मुझे पता चला कि पिता जी किसान क्रेडिट कार्ड होता है सराफजाई फिर के सिची बनता है, तो पापा की तब्या स्वासई नहीं कि मुझे जो केती किसानी हो जी तोड़ा फुड़ा उस से मिलता था, लेकिन उनके किसान क्रेड कार्ड से पैसा उठाया, पचास अजार लंसम मिलता था, तो पांच-पांच अजार करके मु कांप जाती ही मेरे लोगटे कड़े हो जाते हैं कि वो कैसा पल था और आज़ करे कर पर इसे पैसा प्रे पहटा लेकिन हि मिलत हु× मेरे पास पैसे नहीं कि यज़ी तो पापा ने बोला कि बेटा का घर घर तो नहीं Playing घर तो नहीं आओंगा, आओंगा तो कुछ बनके या कुछ करके ही आओंगा, तो बोले क्या करोगी इस उम्र में, कौन नौकरी देगा, उस समय 17 साल की, उम्र मेरी 17 साल की, तो यह होता था कि सच में क्या होगा, फिर मैंने एक सिभल लाइन्स में द्रिवेणी मोटर्स करके छोटी से कंपनी थी, वहां मैंने आटो का पार्ट्स था, मैंने वहां नौकरी सुरोखी, मैंने बोला सब नौकरी, इतनी कम उम्र में तुमको नौकरी कौन देगा, हमको पुलिस पर सालवाले पकड़ देगे, यह वो कर देगे, लेकिन फाइनली उन्होंने रखा कि कहां पार्ट्स पर देगे, लेकिन उससे पहले जब मेरे पास पैसे खतम हो गए थे, तो मैं अपने दोस्तों के कमरे पे जाता है, एक भाई साब थे, उनके कमरे में जाता है, तुन्होंने मना कर दिया, देखो, फैमली आती है, मेरी है, बोलना नहीं रख सका है, उसके बाद द जिन्दगी कोई बात नहीं, हमारी भी जैसे कट रही है, क्या हो गए एक आदमी और खना काले जाता है, ऐसे कटती रहे जिन्दगी, और कभी-कभी तो यह भी पलाया, कि कहना तो नहीं चाहिए, कि इस वीडियो में मैं सुसाइट पॉइंट तक भी गया, नहीं पूल से ल पानी पी के जिन्दगी काटी गई, और तीन दिन मैं वहां बिताता, फिर यहां आता, फिर ही होता था, अगर मैं ही कुछ कर लोगा, मुझे ही कुछ हो जाएगा, तो फिर मुझे माबाग प्रजीवन कैसे हो, चोटे भाईयों का एक सपना देख चला, कि मुझे तो अभी पर लेकिन अगर मुझे कुछ हो गया, तो फिर घर को समा लेका कौन चलायेगां, फिर वहां से आता और फिर मुझे आज मुझे आज भी आ रहे कि उन्हों नौकरी करता रहा, उसके बार मुझे कुछ पैसे मिलें, तो फिर देरे और साही होता तो निया, फिर मैं एक उतल म रहा लाज कुछ में कुछण विविर्शं से क्वीन में वहां काम किया करने में अपना पैर बसा रहा रहा वह समय था से 2013 का प्लद मतलब में तीन साल में वहां बिता दी और 2013 से फिर में ने भीन भीन चित्यों में काम कि रीजिशन में मैंने कांपुर्फोर इन्वस्टी से कंप्लीट किया इसी पीछ मैंने फिर अपना पढ़ता भी गया चोटी बेहन की साथी भी की दोमधाम से किया सर इतना हो सब्सक्राइब इस पीछ में लगबगा आट दस कोचिनों में काम किया एक बड़ा huge experience रहा, लोग मिलते गए, गालियां मिलती गई, धक्के खाते गए असर, धक्के खाते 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 एक संस्थान में जाट तग रहा है आपने बताया कि जब आपके सामने पर सिखिया ज़्यादा बढ़ी तो आपने त्रिवेडी मोटर्स का रुख किया और आप उहां गए आपने वहां पर नौकरी करना सुरुख कर दिया सर तो त्रिवेडी मोटर्स से और कि कोचिंग का फिल्ड अगर देखा जाये तो बिलकुल एक उसरे से डिफरेंट है तो कैसे यह सफर रहा आपका और कैसे आपनी दरूप किया किसी प्रकार का एक्सपिरियंस नहीं था कि मैं अपने जीवन को एक सही दिशा दे पान उस समय किवल यह समस्या रहती है कि कैसे सेल्ली ज्यादा मिले और पैसा ज्यादा मिले जिसे हम घर का भी खर्चा चला सके हम पढ़ने का भी खर्चा उठा सके अपना और साथी साथ बात होती है कि थोड़ा सा सेविंग कर सके किसे आने वाले बाविस में कोई समस्या हो गया कोई बेमार हो गया जरूद बढ़ने तो वह कोई फिक्स नहीं था कि मैंने स्टेट से कुछ जिन्रिंग कर रखी दिया इसी में मुझे MDA मैंने किया तो जब होटल फिल्ड मैंने तो लेकिन बारा गंटा करने के बाद पढ़ने की स्टेटी नहीं होती थी रात भी बीच जाता हुसी में दिन भी बीच जाता तो कभी नाइट ड्यूटी होती थी तो फिर जब मैं वहां बुजारता था कोई जिन तो लात मुझे चोड़ी को अस्वस्त फील होने लगा हुए फिर यह था कि अब नौकरी कहा मिले मैंने नौकरी तो छोड़ दी कुछ समस्याओं की वज़े से लेकिन अभी यह था कि ब अब कोचिंग मैंने काम किया तो फिर किसी कोचिंग को ही मैं डोडने लगा मैं किसी होटल में ने गया होटल में जाता था पहले जब होटल की जॉड़ा तो कही होटल में गया उसके बाद आप समस्याओं सरी रहती थी कि कभी नाइट की डूटी कभी दिन की डूटी तुम उम्रे में बहुत चोटे हो तुम यह नहीं कर पाओगे हम एक्स्पीरियास होल्डर है हमारे पास जिक सब्सक्राइब करने के साथ मुझे लगा कि यह फील आने लगा ता सर की तूड़ा बहुत इंसान का जो एक डिग्री का वर्चस्व है वो रहता है लोग जब नौपनी के लिए जाओ तो लोग कुछते हैं कि एजुकीशन क्या है क्वालिफिकीशन क्या है तो बताते थे ग सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें कितनी मेंनत करते हैं वो नहीं देखता है इंसान को एक फिनिस प्रोड़क्ट ही दिखता है वैं सचिन तेंदुलकर जी ऐसे तो क्रिकेट के भगवान नहीं बन गया है उन्होंने रात दिन मेंनत की वह आज भी वह कड़ागे की ठंड के केवल वही ऐसास कर सकते हैं जब रात में प्रैक्टिस कर देता है और उंक्यों से पून आ जाता है लेकिन इंसान को केवल फिनिस प्रोड़क्ट पता होता है कि हमारा की अगला बंदा है क्या तो ये कहानिया थी इस तरह से चीज़े चलती रही और बहतर होता रहा लेकिन जो भी हुआ क्या कह सकते हैं मेना तो कर रहा ही था गाम्याबी तो गहीं न गहीं से मिलने ही थी तो कोशिस करते रहे सर काफी संघश करना पड़ा आपको दौरान आपने कोचिंग में नौपरी की आपने मोटर कंपणी में नौपरी की उसके बाद यह चुकिए डिफेंस का तो आपका पहले से भी बैकगाउंड रहा आपको डिफेंस के तैयारी करते थे तो कैसे विचार आया कि हमें डिफे मेंस पर कहानी आपने पूछी और मैं क्या बता हूं आपको कि मुझे मेरे पास स्टार्ट करने के लिए पैसे नहीं थे और कहते हैं कि किस्मत जिसको आप जिहांट बोलते हैं सर्ल वो मेहनत का पार्ट है मेरे हाथ में लकीरे नहीं हुआ करती थी यह आपके प्रस्न का जवाब देता हूं सर्फ रहा हाथ मुझे लगता था कि इन सब जिद्धों जहाथ से मैं जब गुजरता था तो बड़े प्रस्न हो ते था मेरा जीवन कुस हाली की दौर पर जायेगा या नहीं जाएगा या न नहीं मिलेगा तो बाब बोलते हैं तो आप कौन सब पूल तुमको पसंद नहीं है तो अब फिर यह था कि भाई शुझल है यह नहीं कुछ नहीं कर पाएंगे लग रहा है एक तो एक डी मोटिवीशन जो था आसफलता वो बराबर कदम से कदम मिला कर चल रही थी मेरे जीवन में ये बराबर रहा कि मेरे ये सफलता मेरे साथ बराबर चल रही थी लेकिन काम्याभी मुझे मिले ना मिले या लग बात है पर मैं महनत ही न करूँ ये गलत बात है तो मैंने मेहनत कभी भी ना करना सीखा ही नहीं, मैं बराबर मुझे लगा कितने दिन ये मेरे साथ, काम्याबी मुझे कब तक नहीं मिलती ही, मैं देखता हूँ, और आसफलता कब तक मेरे साथ चलती ही, मैं ये भी देखता हूँ, तो मैं बराबर चलता हूँ, फिर एक बाब किसमत माईनेंयों दे रख तिसरा आपके लिए करना ने रखी आपका काम आपका परिस्रम रादूर्बर्टक आपको सबया सब्सक्राइं इस जब से आप एक थाल लेते हैं कि मुझे यह करना है तो फॉ लकीर्या आपके हाथ में बनना शुरू जाती है और आस सर मेरे हाथों में लटी रोगी कमी रही है यह सचा है एक आपको एक स्टोरी सुनाता हूं सर एक मा जब अपने बच्चे को जन्म देती है तो 9 i2 इस्ते आरे विवार। गों घृटीस के घ्राटैर्य। यह था दहने फैर मुझत तो ही तो आप जो चमता है, जो उस परहीबी को, उस परियशानी को परंखी सब भाण ईस पेता की किसानी एक स्पिटा की बि़िमारी को इस माह को जब आ पर जा आब देखते हैं और उसको जब एक पपन्ने में उतारते हैं तो दोनिया के कुई भी अनौत होती है उसे कलिए conscious living अग्यारो पिर और कोचिंग को अदभुद सक्ति का प्रवेस हुआ, वो सक्ति का नाम है कर्नल सौमित्रदत। जो सायथ मेरे गुरू, मेरे Godfather, जो को मैं मानता हूँ, मैरे जीवन में में कोई गुरू नहीं रहा, मैंने कभी किसी को नहीं मारा। और मैंने यह नहीं नहीं था कि में जीवन ने कभी कोई दोस्ती नहीं जास खिली सच़ाहि मेरे साथ के लिए मेरे साह कोई दोस्ति दोस्ती के लिए हाथखगा पाता है तो यह समस्या मेरे पास थी और करनल सहाब से एक पहली मुलाकात मेरी हुई, मैं एक अकाड़ीमी में काम करता था और वहाँ जब चोड़ी बहाँ चल गया तो फिर उनको मुझे प्रॉपर देखते थे अब वह इतने बड़े अबसर थी उनसे कैसे पूछता कि सर आप कैसे है किया है तो उनों ने उस अकाड़बी मुचा यार वह जिते हम आ गया तो लोगों ने बताया तो सर छोड़ी है तो इतना महेंती था इतने देन से काम करता तो सर ने क्यों चोड़ दिया तो फिर वह दूड़ते-दूड़ते मुझे एक अकाड़बी में पहुच गया कि उसालो ने वाले